आज किस कार समित्य में आप सभी लोगों का, मैं हिवे से अभी नगन करता हूँ, हिवे से आप सभी लोगों का स्वागत करता हूँ आज किस कार समित्य में हम लोगों का सभागत क्याद मुद्य तीथी के रूप में आदने मनुहरलाद प्टर जी उपस्थित में जो भारत सरकार में उर्जा आवास और सहरी मंत्राले के मंत्री के दाइतों में हैं, उनका उत्मुधन हम सब लोगों को मिला, प्राज सभी रिये उन्होंने उर्जा और आवास सहरी विभाब का समिच्छा पैठक दे किया और उन्होंने आफोस दिया है कि 36 गड़ के विकाव के लिए उनका मंत्राले लगातार सहयोग करेगा, उन्होंने कहाँ है कि जितना ज्यादा जल्दी जल्दी पैशा करता करोगे, उतलिक जल्दी जल्दी पैशा देने और आगे उन्होंने के विए आज पिस्तर काल समीति में समारी निक्ताओं का मार्दरसन मिला है, मानि सिली प्रकाह स्वाइच का बहुअ कि अधियजेच का बिए आसिवाद मिला है तरह में तिक प्रस्ताओं भी पास किये हैं और हमारी देश के यसस्वी प्रधान मंत्री जी को लगातार तीसरी वार प्रधान मंत्री के रूप में दाई तो सम्हानी के लिए बधाई प्रस्टाओं के बाराओं को बधाई भी दिये मैं यादा वक्त नहीं दूगा आप सब लोगों को मालूप है कि विधार सम्हा तो हजार प्रस्टाओं के पहले उसके छे मैना पहले 36 गड़की क्याई स्थिती थी कांग्रेस वाल ने हम लोगों को गिंते नहीं थे हज़वालों और हमारे लोगों में भी बहुत लोगों को विश्वास नहीं था कि हम लोग फिर से सरकार बना पाई लेकिन जैसे जैसे हमारे नेतालों प्रभारी के रूप में आये पहले तो आदम ने अजय जामाल की आये छेटरी तंगठन महामंतरी के रूप में और जिनके पिसे में हमों को जानगा निली कि जहां भी जाते हैं वहां पर चुनाव पुनते हैं इसके पहले हो पंजाब हरियाना मोर जिस जिसे जगह में काम की और हर जगह भारती जन्दा पार्टी का परचम लाए तो एक विश्वास अमनों को जगा कि अब आदने जामवाजी आ गए हैं तो जरूर 36 गड़ का कल्यान हो रहा है आदने माथूर जी वो परभारी बन कर आये और आत्रे के साथ उन्होंने कहा कि 36 गड़ में हम लोग सरकार बनाएं तो हम लोगों को लगता था कि खेस्ते एक तो इतना असानी से बोलते रहें कि सरकार बनाएं लेकिन हमों को विश्वास था कि वो बड़े-बड़े राज्यों में भी रहें उतरमधे जैसे राज्यों में रोहावी सरकार बनाएं तो इक विश्वास जगा आदने स्युप्रगाती वो आएं तो विश्वास जगा नितिन नमीन भाई साथ साथ परभारी के रूम में आएं और सम लोगों ने अमलों का ढणत पनाया पूरी प्रदेश में उनका परवास हुआ आदने स्युप्रगाती एक एक समभाब ले गये कार्गरतों का होसला आप जई किये अमारे आदने अजे जामवां जी एक एक विधान समभाब तक गये और निजलेश्वत तक गये और इस समभ और विधित कार्गम किये इवा मुर्चा का कार्गम महला मुर्चा का कार्गम और इसके बात से कार्करताओं को गुलोबल बढ़ने लगा फिर हमारे देश के असुस्वी पुठान मत्री साथ जुलाई को राइफूर आवे आए और उन्होंने जो नारादिया की नई सहे बो बदल के रख दो उसके बात पुरे 36 गड़ का वातावरण चेज हुए तो इस तरह से कार्करताओं को गुलोबल बढ़ा हमें का काम हमारे केंद्रे नित्तो और हमारे परवारी में जो आए परवारी गड़न ने किया मैं चाहूं का कि आप सब लोग उन्हों के लिए पार दुरतार ताली बढ़े हैं लेकिन अगर दोनों चुनाओं में हम लोगों सब्सक्रता हासिल कर पाएं तो बाकि हमारे बड़े नेता तो हमलों का गुर्णोपल बढ़ा हैं वातावरन बनाएं लेकिन निजले हिस्तर में बूत में मंदल में एक एक गाउं में जानी का काम तो आप सब लोग कि अमारे दो दिलकुल कार करता हैं अब कर दो दो आप सब लोग एक एक बंता ताएक गाउं एक घंसर जाने का काम किये When रूपलरी तटिकर सब्ता को बताने का काम किये और सो मिलाकर हम लोग, विधान सभा और लोग सब हमें एति हासिक विजय प्राप्स करने में सफल हुए इसके लिए आप सब लोग इखाली बजाएगे अब अब सरकार को हम लोग बनाए लेकिन सरकार बनाने के बाद जनता का विश्वास हम लोग जीतना था, विधान सभा के चुराओं पे चतिगर्ण की जनता ने मोदी जी की गारंटी पर विश्वास करके गार्टी जनता पार्टी को सरकार में बढ़ाया तो हम लों का पहला काम था सरकार का, शतिगर की सरकार का की शतिगर की जंता का विश्वा थे, और इसलिए बोदी की कारंती में जो भी बाता था और जिसको चुना देश्टी कोन से पहले करना जोड़ रही था, वो सब को हमारी सरकार थे किया और चुनाव केंपेंडिंग के दौनाम तमारी आदाने प्रभानमंत्री जी भी सत्रिगर की जनता से कई वाधा किये थे पुरी जो हमलों का घुसना पत्र था जिसके सेमज़क हमारे सांसुद विजय बढ़िल दी थे उनकी टीम जो घुसना पत्र तयार के उसको मोदी की गा जालभ गारंटी मलं जालभ और पूरा होने कि गारंटी और इस बातवाथ स्ट्र करता जाल के दहां विष्वास करके हुम सब लोग सरकार में बिठी है इस ने ने कहा थे इस सरकार मॉलेगी तो पहला काम अधाला लाग नो नामुत्री आवा से करीदों पंचित हो कही चौदात इसम्वर को ही पहला के बिनेट करके अठारा वाग से जादा प्रहामति आवाज की स्विक्रति दिये जो मुदी की गारेंटे के पहला काम उप्तिर हम लोग पूरा किये फिर दो साल का बगाया बोनस लेदेखा काम किये जिसको कॉंग्रेस ने भी अपने घुस्ना पत्र में जन घुस्ना पत्र में रखा था लेकिन पाफ साल में उसकी चर्चा भी उस सरकार ने नहीं की लेकिन हम लोग सरकार में आते के साथ भी 25 दिसम्बर जिसको हम लोग सुसासन दिवस के रुप में मनाते हैं सद्धे चंदिगर के निर्मात आचल की का वो जन दिवस में होता है वो दिन 12 लाग से जादा किसानों का दो साल का बगाया बोनस दे दिये 3016 करोण रुप्या कर इस्टि 17 खृटी 2 प्रतिएकर धाम भी फ्यरदे रें तेइसो बीस गरोड रूजा देने का काम आपकी सरकार भारती जनतापाटी के सरकार ने की तेइसो बीस गरोड रूजा देने का काम आपकी सरकार के उपर में है और इसको और आगे हम लोगो बढ़ाना है और भी हम लोगो मोदी की गारती का काम पूरा करना है जो भूमी की लोग है उनको तस हजाद का साल का देने का काम हम लोगो करना है और इसके लिए 500 करोड रूपया हम लोग बजट में रखे हैं उसको भी आने वाले समय में चरेके गेस का सिलिंडर 500 रूपय में देने का वादा है उसके भी करेंगे जो भी वादा है तो सब वादा अने वाले समय में पूरा करेंगे और हमारी सरकार करप्शन के मामले में दिवर्ट कॉर्वेंस बिंदी को अपना तर चल रही है और आप सब लोग देख रहने की जो भी यहां भी करप्शन का मुझाई था जिससे आपका आपकारी में एक एफिल टेंड बुता था जिसमें भरी तलाकारी होती थी जिसके कारण सराम होटाला भू हुआ दोहजार करोण का और आज दोसीतार लोग दिल के अंदर भी है वह एक फिल टेंड को हटाने का काउट दिये हैं कोईला के छेत्र में ओफ्लाइन टीपी जारी होता था जिसमें 25 रुप्या परती टन बिना दिये टीपी करता नहीं था ये ओफ्लाइन को भी हम लोग खत्म करके ओनलाइन कर दिये हैं को इस तरह से जहां भी करप्शन का गुटाईस है तो सबको भी देरे देरे हम लोग पूर कर रहे हैं पराने वाले समय में और भी करने वाले हैं और आज जो यहां पर भटाचार की पिछले पांस साल में उपको सजा देने का काम भी चल रहा है चाहे वो आपकारी घुटाला हो चाहे वेला घुटाला हो चाहे पीवेब का घुटाला हो आप सब लोगों को मालूम है कि सभी घुटाला की जांच हो रही है और लगातार लोग अंदर अभी तक भी जा रहे हैं जैसे जैसे जांच आके बढ़ रही है वे तो यसे जो भुटाचारी लोग है सब दिल के अंदर में जा रहे हैं विज़रते हमानी है सरकार करप्संद के मामले में बीरु टालेंस के नीदि अपना रही है वैसा अब हमारी सरकार कर रही है और कि मैं आस्वाइब कर सकता हूं मुख्तमंत्री के नातिक आप लोगों ने हम लोगों को सरकार में बैठाया है तो हम हमारे उखुमंत्री दोनों और मंत्रियन सब लोग अमनों पूरी निष्ठा के साथ परिश्रों के साथ इमानदारी के साथ जनता का विश्वास भी बरकार रखने का परियास करेगे और जो कारकरता आप लोग भी परिश्रों का पराकासा करके भारती जनता पार्टी को सरकार में बैठाये हैं आप लोगों के विश्वास में भी खरा उतरने का पूरा परियास हमारी सरकार का होगा और हर शितर में हमारी सरकार काम कर रही है आज जो बस्तर के अंदर में पांच दिले नक्सल पर भाविट है उसके हम हमारी क्रीम मंजीजी को जन्वा देना चाहिए कि उनका भासन ता आप सुने ना जैसा भासन में वोज है वैसे उनके काम में भी वोज है आज आने विजे सर्मा जी आज इस तरह से हुनों नसलवाद के साथ लड़ाई लड़ पारने एक तो डबल इंगिन सरकार का भी हमनों को योगतार है हमारे मन्ये प्रधानमंद्री जी और मन्ये ग्रीमंद्री अमिर साथ जी उनका भी आशिवाद है पराबर भी चिंता करते हैं ताति हमारे मन्ये ग्रीमंद्री जी का भी साहस और जो इनर्जी है वो भी काम कर रहा है उनकातार नसलवाद से हमों लड़ाई लड़ रहे हैं और अभी तक के इतिहास में इतनी तेजी से लड़ाई कभी नहीं नसलवाद के खिलाव में आज छे महिने के अंदर में ही हम लोग करिब 145 नक्सलियों को धराताई करने में सफल हुए एक हजार से जादा नसली आत्मों समर्पन किये है या उनकी गिरवतारी हुई और लगाता हम लोग सुरक्षा के बढ़ाते जा रहे हैं अभी तक करिब 32 सुरक्षा के इस्थाफित कर चुके हैं और आने वाले समय में 2900 सुरक्षा के इस्थाफित करने वाले हैं और जहां भी सुरक्षा केम हमारा इस्थाफित हो रहा है हर सुरक्षा केम के 52 मेटर रेडियस में जितने भी गाउं हैं वहां पर नियत निलानार इंदना के माध्यम से सरकार की जो 32 जिवदना हैं उस पर फोकस कर रहे हैं और वो 32 जिवदना उन तक ततकार पहुंचे इसकी चिंता हमारी सरकार कर रही हैं वहां पर जो भी करमचारियों की कमी है तो सब को भूत्ति कर रहे हैं और संसाजर की किसी तरह से भी कमी वहां पर होने नहीं दे रहे हैं और दूर संचार का भी अभी देड़तों से ज्यादा दूर संचार के टावर, मुबाई के टावर भी वहाँ पर लगा चुके हैं इस तरह से नक्सनबाद के साथ दहुत मजूती के साथ हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं और हमारे आतने किरिमंत्री जी काई है जब आये थे, सरकार जब बनी तो यहाँ पर बैठेक लिने भी आये थे और उन्होंने आस्वत किया था, कि आने वाले तीन साल के अंदर में छटी जड़ से लड़सलवार समाप करेंगे और हमको लगता है कि चितरा से हम लोग लड़ाई लड़ रहे हैं आतने प्रधामंत्री और पिरमंत्री जी के मांदर्शन में तो निशित रुख से उनकी संकल्प को पूरा कर पाने में हम लोग सभर भूंगे और वागी सरकार चलाने में आप सब लोगों का भी मांदर्शन लेते रहेंगे और आप लोगों तक हमारी प्रभारी मंत्री जी जीलों में जाएंगे आप लोगों के साथ मुलाकात करेंगे आप लोगों का मांदर्शन लेंगे और हमारी आदने सुप्रकाजी में मंतल और दूख ससक को इस पर विशेश जो दिया है क्योंकि संगठन रहेगा तभी सरकार रहेगे संगठन रहेगा वोगो तभी सरकार को हम लोगो इस्टिबल रखवाली में सपन होंगे इसलिए विरा भी आगर होगा कि भारती जंदा पार्टी में संगठन सारों करें और इसका हम उत्ताल भी रखेंगे तो आप लोगों मजबूत रहेंगे तो हम लोग भी आप लोगों की मजबूति करन सारों काम करेंगे और आने वाले समय में दूर चुनाओं है और वो कारकरताओं का चुनाओं है लंगरी दिकाई का और पंचायत का आप लोगों से हमारा आगरा होगा कि दोनों चुनाओं को भी मजबूति के साथ लड़ना है और वो कारकरताओं का भी चुनाओं है हमारे अधिकाई कारकरताओं को उसमें उसर मिलता है और हम नगरी छेत्र का पंचायत छेत्र में मजबूत रहेंगे तो हमारा उपर भी मेरा आगर होगा कि इस दोनों चुनापों भी हम लोगों को बड़ी मजूद्जी के साथ लड़ना है वह समय काफी भुगया है इसका ज़्यादा नई करते हुए आप सभी लोगों को प्रदेश से दूर दूर से आए आप सब लोगों का बहुत दो धन्वात और अरंत में एक दिमेदन करते हुए कि हमारे प्रदानमंती जी ने भी इसमें जो बुर्म की बात थी उसमें पूरे देश वासिन से आववान किया है कि सभी अपनी मा के नाम से एक पेड़ मा के नाम तो मेरा भी आगर होगा और हमारी सरकार भी इसको अभियान के रूप में ले रही है इस साल हमों चार करोड पेड़ लगाने वाले हैं अब लोग अपनी अपनी मा के नाम से गर्मा जुजित है तो उनको साथ रखे और नहीं है तो उनका फोटो रखे एक पेड़ जहां भी जगविंता है आपके अंगर में आपके बाड़ी में आपके केत में खन्यां में एक पेड़ जरूर लगाएं तो आप सूच सकते हैं क पर्यावरन के शेतर में कित्री बड़ी किरांती आजाएगी तो इसका भी आप सब लोग को पालन करेंगे और रंज में आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्याद करते हुए यह तो लिकार्गरता भाई पहनों का रहमारी मंच में मिराजमां समारे सभी मात अब सब मिलगा इस 36 गड़ को 36 गड़ के भूब में खड़ा करने का उसमें हमारा ये 36 गड़ भी 36 गड़ पाएंके यह उता है इसी निश्वास के साथ बहुत बहुत रहना जाए झाल